यूँ तो यूपी पूलिस की कारिय शैली को लेकर अक्सर सवाल या निशान लगते नजर आते रहते हैं इसके बावजूद भी योगी सरकार की यूपी पूलिस सोच समझ कर कोई भी कारिय शैली करती हुई नजर नहीं आती है बिना सोचे समझे पीडित की शिकायत पर बिना जांच की एफ आई यार दर्ज की जाती है चाहे वे एफ आई यार फरजी क्यों ना हो इसका जीता जागता सबूत अब जो हम आपको दिखाने वाले हैं उससे साफ जाहिर होता है कि ठाने में चड़ोनी चड़ाने के बाद दर लोगा के ऐसे सुर्टाल बदल जाते हैं कि फिर उन्हें चार वच्छे साल के मासूम बच्चे भी शातिल अपराधी नजर आते हैं ऐसा ही एक मामला मैंपूरी में देखने को मिला है जहां बटवारे को लेकर हुई मामुली विवाद में पूलिस ने एक तरफा शिकायत को लेकर माता पिता के साथ दो मासूमों पर भी संगीन धाराओं में मुकदमा दर्ज कर जेल भेजने की तयारी कर ली है यहां आपको बता दे कि पूरा मामला उत्रपरदेश के मैंपूरी के थाना किषनी शेतर के ग्राम बसैत का है जहां आपसी बटवारे को लेकर हुई कहा सुनी मी गाव निवासी प्रधान पती अंशुल चुतरवेदी का अपने सगे भाई चकरेश के साथ विवाद हो गया विवाद का कारण छत काल लेंटर काटना भी है जिसके बाद अंशुल चतुरवेदी की पतनी रीतु चतुरवेदी ने अपने देवर के अलावा देवर लानी संगीता और उनके दोनों मासूम पुत्रों के नाम पुलिस को शिकायत में दिये शिकायत के अधार पर पुलिस ने मासूम ओमजी उर्फ आदर्श चतुरवेदी उम्र चार वर्ष वह आयूश उर्फ कनहया चतुरवेदी उम्र छे वर्ष पर संगीन धाराओं के तहत म मासूम ना बालिक वच्चों पर मार पीट की संगेन धाराओं के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है गोर करने वाली बात यह है कि पूलिस ने शिकायती पतर तो ले लिया पर घटना सतल पर जाकर जाज करना जरूरी नहीं समझा बिना जाज किये ही पती पतनी और दो मासूमों पर मुकदमा दर्ज कर दिया गया अब पूलिस किस कारवाही से साफ जाहिर होता हुआ दिख रहा है कि शिकायत करता और पूलिस की सांट गाट से पूरी कारवाही की गई है इस समवन्द में पिडितों ने मुख्य मंत्री को ग्यापन देकर नियाय के गुहार लगाई गई वहीं समाजवादी पार्टी के शेत्री विधायक ब्रिजेश कठेरिया ने परदेश सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा कि यूपी की पूलिस मनमानी और लापरवाही करती है यह किसी से छूपा नहीं है पूरे यूपी में यह लापरवाही चल रही है मैं पूरिस समाधाता गौरफ पांडे की रिपॉर्ट लोगों के साथ का किरें वह एक अच्छागर का नाम किया तुमारा है कंइया कहते है के इस्कूल में तुमारा नाम किया अच्छल में थेनारी कि पिर देले कानाम गिया तुम्हारे का अधिक्या हो चैप रासे विवाद के पूत्रों के नाम लिखे रहें है क्या बेवाद हुआ था कुछ मेंद्ध कुछ नहीं हुआ मेरा पती बॉला भी था, हम भोले तो आपके भी नाम है, डा ब्रच यह अबॉस ने कोई जाच नहीं की और मुकान्फा लिखती है और मुकान्फा लिखती है? में दो नावालिक वच्चे हैं जो जिनकी उम्र पाँच और तीन साल के लगवग बताई आ रही है इनको पुलिस ने इन्वाल्व कर लिया है कि रिपोस्ट में क्या पूरा बसेत का मामला है थाना किसनी के अंदर का दू भाईयों में विवात था इसमें एक वाई ने दूसर यहां पर नहीं है कि यह लापरवाई पूरे प्रदेश में चल लई है और पूरी तरह मानी मुख्वंत्री जी की भी थोंको नीती चल लई है कि जिसको पकड़ो उसको ठोंक दो बगएर यह जाने कि क्या परात था क्या नहीं था बगएर बेक्ग्राउंड जाने आई दिन और उन्हीं के पद जिन्नों पर चलते हुए और पूरा प्रशाशन पूरे पुलिस के अधिकारी सारे के सारे सब नि नाम पर कर दो नाम कि जाने कियों आयो अधिक जाने कि अधिक आए कि मेरे यह जोपे बच्चों को एक चार साल का एक शे साल हो गएर प्रकार को ज़्याद नहीं हुआ और पूंच के अकार निकी सगीता यह भावी जीन है और भाई मेरे थोड़ा धंपल उनके पास कर दो नाम की कोई चीज ही नहीं हुए वनाद टबाया था जिए पर जाने-जाने के लिए पानेक ठेंग शाफ बने पी जिए इतना सा मामला था तो इन दोनों बच्चों को अभी नाम लिखवा दिया जी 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 इन डोले क्या नाम लिखे हैं के और करके क्या नाम भी आते ऐसे ही लिटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को खिलिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाल अजया लिए अजया